हेलो गाइज, Ek Duje Ke Vaaste season 3 के फैंस के लिए एक बहुत बड़ी Good News आ चुकी है, जो कि इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। और जो लोग भी Ek Duje Ke Vaaste Season 3 का वेट कर रहे थे, दिल थाम कर बैठिए, आपके लिए बहुत ही Good News आ चुकी है, जो कि इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। दोस्तों, अगर आपको याद हो तो हमने एक क्लियर किया था जिसमें हमने कहा था कि इस शो के रिलेटेड हम आपको इस टॉपिक पर कोई भी वीडियो नहीं देंगे जब तक इसके बारे में या इनके एक्टर्स के बारे में कोई भी अपडेट नहीं जाती। सो फाइनली एक Good News आप सभी के लिए आ चुकी है, जिसके सुनने के बाद आप काफी खुश हो जाएंगे। तो इससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर ले। चलिए स्टार्ट करते। हेलो दोस्तों, दरअसल बात यह है कि Ek Duje Ke Vaaste season 2 के main lead actor Mohit Kumar और kanika kapoor यानी कि सुमन और शबन दोनों एक साथ एक प्रोजेक्ट में आपको नजर आने वाले हैं। जी हाँ गाइज, आप सभी फिर से सुमन और शबन की एक स्क्रीन में देख पाएंगे और दोनों एक्टर्स उस प्रोजेक्ट की शूटिंग के लिए भी जा चुके हैं। अब ये कंफर्म नहीं है कि ये Ek Duje Ke Vaaste season 3 या फिर उससे कोई कनेक्शन है या फिर उससे कोई कनेक्शन है या फिर कोई और प्रोजेक्ट है जो कि इनका एक साथ में आने वाला है। लेकिन दोस्तों, अब हम आपको कुछ क्लिप्स दिखाने वाले हैं जिसको देखने के बाद आपको भी थोड़ा सा ऐसा लगेगा कि शायद Ek Duje Ke Vaaste season 3 हो सकता है। लेकिन
कहाँ से गायब रही? जनता जानना चाहती है Yuvika. Yuvika?
Yuvika?
Yuvika, sorry sorry sorry, वो डायलॉग गलत नहीं गया। सुमो?
He's obsessed with this person called Yuvika.
नहीं नहीं नहीं, सॉरी, वो मुझे मुझे Practice हो गई ना हर टाइम बात बात में यूवी यूवी, तो तुझे बोल रहा हूँ।
Who is Yuvika?
कैसी है सुमो?
I'm good, Shravan. Very good. I'm doing very well. How are you?
मैं मैच्योर होता जा रहा हूँ, तू वैसे की वैसी है।
ही दोस्तों, आप सभी ने देखा है ये कैसे एक दूसरे को सुमन और शबन बुला रहे हैं और एक फोटो भी शेयर की है जिसके कैप्शन में इन्होंने लिखा है सुमन से हाय दोस्तों।
See?
इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि 100% पे Ek Duje Ke Vaaste season 3 के लिए ही काम कर रहे हो, ऐसा भी हो सकता है क्योंकि इनको ज्यादातर ऑडियंस सुमन और धवन के नाम से जानती है, इसलिए ही ये सुमन और शबन के नाम से एक दूसरे से बात कर रहे हों, या फिर हो भी सकता है कि इस तरह का कोई प्रोजेक्ट आने वाला हो। एड हाँ गाइज, ऐसा भी हो सकता है कि वंशज शो में जैसे कि Mohit Kumar नील के किरदार में नजर आ रहे हैं, उसी ही शो में kanika kapoor को कोई रोल दिया गया है। बाकी गाइस, आपको क्या लगता है कि ये कौन सा प्रोजेक्ट हो सकता है, कमेंट में बता सकते है। तो दोस्तों, ये थी Good News जो आपसे शेयर करनी थी। बाकी मुझे उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर देना। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।